नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। एक फरवरी यानी कि आज वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण बजट पेश करेंगी। कोरोना के चलते देश मंदी से जूझ रहा है, वहीं कृषि बिलों के खिलाफ देश भर में आंदोलन हो रहे हैं। इसके अलावा महामारी के चलते उद्योग धंधे भी संकट में हैं। ऐसे में इस बजट से देश भर की उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। लोगों को उम्मीद है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ऐसे कई ऐलान कर सकती हैं जो ऐसे वक्त में अहम साबित हो सकते हैं। आइए जानते हैं रेलवे से लेकर कृषि समेत आठ सेक्टरों के बारे में जिनमें बड़े ऐलान हो सकते हैं। पहला, Infrastructure Sector. बजट में ऐलान से रेलवे, हाईवे और एयरपोर्ट के प्रोजेक्ट्स जल्द पूरे होने में मदद मिलेगी। ऐसे प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र के लिए एक लाख करोड़ रुपए के फंड को सुनिश्चित कर सकती है। सरकार इसके लिए एक नए नेशनल बैंक का भी गठन कर सकती है। सरकार ग्रामीण इलाकों में हेल्थ इंफ्रा पर जोर दे सकती है। दूसरा, Tax में राहत मिल सकती है। इस बार सरकार Tax छूट की सीमा को बढ़ा सकती है। सरकार इसे ढाई लाख रुपए से बढ़ाकर तीन लाख तक कर सकती है। इनकम Tax अधिनियम के धारा अस्सी सी के तहत निवेश कर इनकम Tax में डेढ़ लाख रुपए तक की आय पर Tax छूट दी जा सकती है। मेडिकल इंश्योरेंस को देखते हुए इस बार सरकार 80D के तहत मिलने वाले पच्चीस हजार रुपये तक के डिडक्शन को बढ़ाकर पचास हजार रुपये कर सकती है। सीनियर सिटीजन के लिए ये सीमा बढ़ाकर पिछहत्तर हजार रुपये तक जाने की उम्मीद की जा रही है। तीसरा, किसानों को सरकार से उम्मीदें। कृषि क्षेत्र पिछले कुछ वर्षों से भारतीय अर्थव्यवस्था का एकमात्र चमकता सेक्टर रहा है। किसान आंदोलन को देखते हुए सरकार किसानों के हित में कुछ बड़े उपायों की घोषणा कर सकती है। वित्त वर्ष 2021-22 में सरकार का फोकस कृषि और इससे जुड़े सेक्टर पे बने रहने की उम्मीद है। बजट में भी कृषि क्षेत्र से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर विशेष जोर दिया जा सकता है। चौथा, रेल सुविधाओं पर फोकस। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हाल ही में कहा था कि इस बार का बजट पिछले 100 साल की तुलना में अलग होगा। बजट में यात्री सुविधाओं पर भी सरकार का फोकस हो सकता है। कोरोना संकट के बीच भारतीय रेलवे ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को विस्तार देने का काम किया। बुलेट ट्रेन नेटवर्क को लेकर सरकार अपनी योजना बता सकती है। पांचवा, Health Sector को लेकर भी बड़े ऐलान हो सकते हैं। कोरोना के चलते सरकार बजट 2021 में Health Sector के बजट में बढ़ोतरी कर सकती है। स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या बढ़ाने के लिए सरकार स्किल डेवलपमेंट के लिए भी बजट बढ़ा सकती है। हेल्थ इंश्योरेंस से जोड़ने के लिए सरकार हेल्थ इंश्योरेंस में आयकर अधिनियम की धारा 80 डी के तहत छूट दे सकती है। छोटे शहरों और ग्रामीण इलाकों में स्वास्थ्य इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने पर जोर दे सकती है।
छठवां, आत्मनिर्भर भारत पर फोकस। उद्योग जगत में सरकार का फोकस आत्मनिर्भर भारत पर है। आत्मनिर्भर बनने के लिए आयात में तत्काल कमी लानी होगी। मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए बड़े पैमाने पर बजटीय आवंटन करना होगा। मैन्युफैक्चरिंग की लागत कम होनी चाहिए। रॉ मटेरियल सस्ता करने के लिए इंपोर्ट ड्यूटी घटनी चाहिए। सातवां, रोजगार पर फोकस। सरकार के सामने मौजूदा नौकरियों को बचाना और नई नौकरियां पैदा करना सबसे बड़ी चुनौती है। बजट में सरकार नौकरी पैदा करने पर फोकस करे। खाली सीट भरने के लिए जल्द वैकेंसी निकाली जाए। फॉर्म भरने के लिए एक ही प्लेटफॉर्म हो। सरकारी निजी सेक्टर में बैलेंस बनाने की जरूरत। डिग्री के हिसाब से वेतनमान मिले। सरकार डिग्री के बाद जॉब गारंटी जैसी स्कीम लेकर आए। आठवां, Real Estate सेक्टर पर फोकस। Real Estate सेक्टर को बजट से बहुत कुछ मिलने की उम्मीद है। रिजर्व बैंक और नेशनल हाउसिंग बैंक को सबवेंशन स्कीमों पर लगा बैन हट सकता है। हाउस रेंट अलाउंस पर Tax छूट बढ़ाई जानी चाहिए। इसके अलावा रेंटल इनकम से होने वाले लॉस को अगले साल शिफ्ट करने की इजाज़त होनी चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।